Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मक्के की रोटी बनाने की एक आसान रेसिपी। मैं आपके साथ एक ट्रिक शेयर करूँगी जिससे आपकी रोटी फुली फुली बनेगी। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 250 ग्राम मक्के का आटा लिया है। आटे को मैंने अच्छे से छान लिया है। आप यहाँ चक्की वाले फ्रेश आटे का इस्तेमाल करें, पुराने आटे का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। पुराने आटे कड़वे लगते हैं, इससे हमारी रोटी कड़वी बनेगी। आइए अब पानी उबाल लेते हैं। यहाँ हम एक पैन में दो कप पानी उबलने के लिए रख देंगे। उबाल आने के बाद हम इसमें हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। नमक के बाद हम इसमें मक्के का आटा डाल देंगे। जिस कप से हमने पानी डाला था उसी कप से हम यहाँ डेढ़ कप मक्के का आटा डाल देंगे। ये देखिए, मक्के के आटे को डालते वक्त हम इस प्रकार इसे मिक्स करते रहेंगे। मक्के के आटे को हम यहाँ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हम सभी ओर से आटे को इकट्ठा करते जाएंगे। उसके बाद इसे स्पैचुला से प्रेस करते जाएंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे और इसे ढककर 15 मिनट तक रेस्ट करने देंगे। 15 मिनट हो गए हैं। ये देखिए, हमारे डो फूल गए हैं। अब हम इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम हाथों में घी लगा लेंगे और डो को इस प्रकार मस लेंगे जिससे ये सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, हम इस प्रकार इसे मसल मसल कर सॉफ्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले Recipes की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लें। डो को मसलते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये स्मूथ और सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसके पेड़े बना लेंगे। रोटी बनाने के लिए हम जिस साइज़ का पेड़ा लेते हैं हम उसी साइज़ का पेड़ा यहाँ ले लेंगे। अब हम इसे हाथों से रोल करते हुए स्मूथ कर लेंगे। ये देखिए, हमारे पेड़े में बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है। इसी प्रकार हम बाकी बॉल्स भी तैयार कर लेंगे। अब हम पेड़े पर मक्के का आटा लगा लेंगे और इसे बेल लेंगे।
ये देखिए, अब हम इसे बेल लेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से हम इसे बेल पा रहे हैं। ये कहीं से भी नहीं फट रहे हैं, बिल्कुल गेहूं की रोटी की तरह। वैसे मक्के की रोटी बनाना उतना आसान नहीं है, पर अगर आप मेरे ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो आप इसे आसानी से बना पाएंगे। ये देखिए हमारी रोटी तैयार है। ये देखिए मैं कितनी आसानी से इसे बेल पा रही हूँ। इसका बिल्कुल परफेक्ट राउंड शेप आया है। ये देखिए हमारी रोटी तैयार है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पतली और सॉफ्ट बनी है। इसी प्रकार हम बाकी रोटियां भी तैयार कर लेंगे। मैंने सभी रोटियां तैयार कर ली है। आइए अब इन्हें सेक लेते हैं। यहाँ मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है। हम इस पर रोटी रख देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ आप ये ध्यान रखें कि तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए। ठंडे तवे पर रोटी रखने से ये चिपक सकते हैं। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे और रोटी को पका लेंगे। एक साइड दो से तीन मिनट तक पकाने के बाद अब हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ भी इसे पका लेंगे। अब हम इसे अलट पलट करते हुए पूरी तरीके से पका लेंगे। हम इसे स्पैचुला की सहायता से दबाते हुए पकाएंगे ताकि ये सभी ओर से अच्छे से पक जाए। ये देखिए रोटी नीचे से कड़े हो गए हैं। आइए अब इसे फुला लेते हैं। इसी प्रकार हम बाकी बची रोटी को भी सेक लेंगे। ये देखिए हमारे फूले फूले मक्के की रोटी बनकर तैयार है। इसी प्रकार मैंने सभी रोटियों को सेक लिया है। आप मेरे बताए हुए तरीके से मक्के की रोटी को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप इसे ज़रूर बनाएं। आइए अब इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसमें घी या बटर लगा लें, उसके बाद इसे सरसों के साग के साथ गर्मा-गर्म सर्व कर लें। आइए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी रोटी कितनी सॉफ्ट बने हैं। मैं फिर मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें।